हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। ये वीडियो फिशरमैन के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। जी हाँ, इस वीडियो में भी हम एक नया गिल नेट तैयार करेंगे। इससे पहले हम देख चुके हैं कि पहले हमने गिल नेट तैयार किया था ट्यूब लगाकर। ट्यूब वाला आपने काफ़ी ज़्यादा देखा, 1 लाख क्रॉस कर गया है। उसके बाद हमने किया था रांगे का तैयार किया था नेट, और उसके बाद हमने बनाया था केबल सिंकर लगाकर, और उसके बाद हमने तैयार किया था इस तरह के स्टोन वाले मोती लगाकर। ये बहुत बेहतरीन नेट था, काफ़ी मैंने ये सेल भी किए हैं। ये बहुत भयंकर नेट था, लेकिन इस नेट में एक दिक्कत आ रही थी, मुझे काफ़ी कमेंट आए कि इस तरह के मोती मिलते नहीं हैं मार्केट में, आसानी से नहीं मिलते हैं। ये हकीकत बात है, क्योंकि मुझे काफ़ी टाइम लगा था इनको खोजने में, और ये कॉस्टली ज़्यादा है, महंगे थोड़ी ज़्यादा आते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इसका ऑल्टरनेट लेकर आए हैं जो कि इसी की तरह काम करेगा और बहुत ही बेहतरीन रहेगा, और इससे कम दाम में भी प्राप्त होगा और आसानी से ये मार्केट में मिल भी जाएगा। ये आप देख रहे हो, ये नट है, ये नट है, ये 1000 नट का एक बैग है छोटा सा। ये 1000 और 500 के पैकेट में आते हैं। ये आपको आसानी से किसी भी स्पेयर पार्ट की दुकान पर मिल जाएगा। हालांकि मोती की तरह काम नहीं करेगा, लेकिन मोती थोड़ी महंगी, ये थोड़ा सस्ता है और 1000 के पैकेट में आपको आसानी से मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम ढिबरी, इनको ढिबरी भी बोलते हैं, इन ढिबरी या नट भी बोलते हैं, इन नट से हम आज नेट तैयार करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इन नट का हम उपयोग करके एक नया गिल नेट तैयार करते हैं और उसका परफॉर्मेंस भी हम देखेंगे कैसा लगता है। और यदि आपको नेट मुझसे लेना है तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, तो आप मुझसे नेट भी ले सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही वीडियो इस पर आते रहते हैं। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं इन नट के द्वारा कैसे हम गिल नेट तैयार करें, एक बेहतरीन गिल नेट।
दोस्तों यह 1000 नट्स का पैकेट है, इसका वेट समथिंग 700 ग्राम्स है। जी हाँ, 700 ग्राम। और ये मैं 3 नंबर नट्स लेकर आया हूँ। आप 1 नंबर से 5 नंबर तक का नट्स अपने गिल नेट में यूज कर सकते हो। बहुत शानदार गिल नेट बनता है 1 से लेकर 5 नंबर तक। तो सबसे पहले हम इसको खोलते हैं। वाह, काफ़ी शानदार दिख रहे हैं, आप देख रहे हो ये पूरे 1000 नट्स हैं और इसका साइज़ भी लगभग उसी मोती की तरह है, आप देख रहे हो। बट ये मोती से थोड़ा भारी होता है, तो ये अच्छी चीज़ है मोती से। अब हम इन नट्स के लिए इस लाइन में भरते हैं। ये मेरे पास 4 नंबर लाइन है। यदि आपके पास इससे मोटी लाइन रहे, जितना अपने नट्स का होल है, तो और बढ़िया रहेगा। तो इसमें हम फटाफट भर लेंगे और फिर इसको गिल नेट में ज्वाइंट करेंगे, तो अपने गिल नेट का वेट काफ़ी शानदार बन जाएगा। तो हम फटाफट भर लेते हैं सभी नट्स के लिए।
यह मेरा 3 नंबर नट से आप देख रहे हो, काफ़ी बेहतर नट से आप 1 से 5 तक का यूज कर सकते हो गिल नेट में, ठीक रहता है। इनमें हमें एक एडवांटेज तो मिलता ही है कि ये हमें आसानी से किसी भी स्पेयर पार्ट्स की दुकान पर मिल जाते हैं और सस्ते भी रहते हैं जी। तो फटाफट हम भर लेते हैं। तो दोस्तों हमने नट्स को भर लिया है, अब हम इनको रखते हैं साइड में। तो दोस्तों मेरे पास यह 30 mm का एक गिल नेट है, तो इस नेट को हम कंप्लीट करेंगे। दूसरी चीज़ हो गई। अब तीसरी चीज़ है ये निडल, जिस निडल से हमें इसमें सिलाई करना है, इसको ज्वाइंट करना है। तो इस निडल को हमें फंदे के साइज़ से आधा रखना है ताकि आसानी से निकलती रहे और फंदे के साथ ही हमें इसको ज्वाइंट करना है। तो ये निडल हो गई। इसके बाद आती है एक और लाइन जो कि हम फंदे के अंदर से ही डालेंगे सपोर्ट के लिए। तो अब हम इनसे तैयार करते हैं एक शानदार गिल नेट। दोस्तों ये मेरा करंट नेट है। इसके दो हिस्से हैं, एक ऊपर का रहता है, एक नीचे का रहता है। आपको पता है एक तरफ फ्लोटिंग बॉल बनती है, एक तरफ बेट लगता है। तो इसके एक हिस्से को अलग करके जिसमें बेट लगना है उसमें हम लाइन डालेंगे। तो जिसमें ये बेट लगा है, नट लगे, इसको हम साइड में रखते हैं, इसको नहीं डालेंगे। और दूसरी ये निडल है, ये सिलाई के लिए रहेगी। और जो तीसरी लाइन है उसको हम इन फंदों के अंदर से डालेंगे, यह वाली लाइन। तो इसको हम इन फंदे के अंदर से डालते हैं। बहुत हल्के हाथ से डालना है, कहीं भी छूट ना जाए, एक भी फंदा ना छूट जाए, वरना पूरा नेट बिखर जाएगा और फिर समेटना मुश्किल हो जाएगा। तो हल्के हाथ से हम इसको फटाफट इनके अंदर डालते हैं। तो हमने यह लाइन हर एक फंदे से निकाल ली है। अब नेट को हम कहीं इस तरह से लटका देते हैं और यहाँ हम वर्क करते हैं। ये काफ़ी अच्छा पोजीशन है वर्क करने का। अब हम तीनों लाइनों को ज्वाइंट करते हैं। एक लाइन तो ये हमारे अंदर है फंदे के अंदर, दूसरी यह है जिसमें बेट डला है। मैंने सारे नट पीछे की ओर खिसका दिए हैं, जितना वर्क चलता जाएगा वैसे लेते जाएंगे। और तीसरा ये है निडल जो कि हमें सिलाई करना है। तो इन तीनों को हम फटाफट यहाँ जोड़ते हैं। थोड़ा लंबा निकाल के नोट लगाते हैं, बाद में इसे हम कट कर देते हैं। तो हमने क्या किया है, एक लाइन जो अंदर से डली है फंदों की, ये पतली वाली ली है, और ये जो निडल में है जिससे हमें सिलाई करना है ये भी पतली ली है। लेकिन जिसमें बेट है ये मोटी है, 4 नंबर लाइन है, बट ये भी पतली ही है। लेकिन यदि आप चाहो तो ये जो बोल्ट है ना, इसका जितना होल है आप इतनी साइज़ की लाइन को इसमें यूज कर सकते हो, वो बहुत बेहतर रहेगा यदि आप बोल्ट के छेद के बराबर लाइन का उपयोग करोगे। लेकिन मेरे पास ये लाइन थी तो मैं इसका यूज कर रहा हूँ। तो इसमें आप मोटी लाइन का यूज करें, ठीक रहेगा।
तो अब हम शुरू करते हैं बेट को लगाना गिल नेट में। तो कैसे लगाते हैं वो अब हम देखेंगे। ये मैंने एक आंकड़ा सा बना के रखा है जिसको हम पाँव में फंसाते हैं, ये काफ़ी सपोर्ट करता है नेट बनाने में। तो अब हम नेट शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने नेट का जो छोर है उस पर नोट लगाते हैं। नोट हमें कैसे लगाना है, इस तरह से हमें पकड़ना है। ये आप राउंड सा देख रहे हो, ये राउंड सा बनना चाहिए और इसके अंदर से हमें निडल को निकालना है। हर जगह हम ऐसे दो नोट लगाएंगे। तो हमने यहाँ दो नोट लगा दी हैं। अब हम थोड़ी आगे करीब 1 इंच आगे और दो नोट लगाते हैं। नेट को थोड़ा खिसकाते जाते हैं, ढीला ढाला रखना है नेट को। तो दो नोट और हमने यहाँ पर लगा दी। और याद रहे हर एक जगह जहाँ हम दो नोट लगा रहे हैं वहाँ एक फंदे पर लगाना है, फंदे को साथ में ऐड करना है। अब हम यहाँ पर एक नट्स लगाते हैं और नट्स के साथ हम दो फंदे कम से कम ऐड करेंगे, एक आगे और एक पीछे। दो फंदों को साथ में हम नोट लगाएंगे। इससे क्या होता है, नेट ढीला ढाला रहता है जो कि आपस में एडजस्ट होता रहता है। तो ये हमने दो नोट लगा दी। अब आगे करीब 1-1.5 इंच आगे फिर से दो नोट लगाते हैं, लेकिन नेट को हम ढीला ही रखेंगे और हर फंदे के साथ नोट लगाना है, इस चीज़ का याद रखना है। अब आगे भी हम नोट लगा देते हैं, बस नेट को ढीला ढाला रखना है। तो हमने दो नोट और लगा दें। ये आप देख रहे हो, ये हमारा नट लगा हुआ है, ये एक गांठ और ये दो गांठ, हमने दो गांठ लगा दी। अभी हम एक गांठ और आगे लगा रहे हैं, थोड़ा हम दूर रखेंगे। इसका क्या है, इस नट का ये मोती से थोड़ी वेट में ज़्यादा है तो इसको हम थोड़ा दूर दूर लगा सकते हैं। तो ये तीसरी जगह दो नोट बांधने के बाद हम एक नट को यहाँ पर खिसकाएंगे और उसके बाद भी हम दो नोट लगाएंगे। नट के पहले और बाद में हम दो दो नोट लगाते हैं ताकि मजबूती बनी रहे, कहीं खिसके ना। तो इसी तरह से हम अपने नेट को पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। बस याद रहे हमें ढीला ढाला नेट बनाना हो तभी हमें इसमें फिश अच्छी तरह से फंसती हैं। तो हर दो गांठ के बीच में कम से कम 3 फंदे आना चाहिए। तो हम फटाफट कंप्लीट कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने फाइनली नेट का निचला भाग कंप्लीट कर लिया है, आप देख रहे हो।
इसको बनाने में मुझे करीब 3 दिन लग चुके हैं। और इसका जो ऊपरी भाग है इसका वीडियो मैं पहले ही डाल चुका हूँ, ऊपरी भाग कैसे बनाते हैं वो ऊपर आई बटन में ब्लिंक कर रहा होगा, तो आप वहाँ जाकर इसका ऊपरी भाग देख लेते हो, या इसका नेक्स्ट पार्ट मैं बना दूंगा यदि आप कमेंट करते हो तो। दोस्तों फिशरमैन्स के लिए मैं ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो डालता रहूं, इसके लिए मुझे आप सपोर्ट ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं आगे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट होता रहूं। और यदि आपको मुझसे लेना है यह नेट या ऐसे और भी गिल नेट, खाली गिल नेट या कंप्लीट गिल नेट, जैसे भी आपको चाहिए हो, मुझे आप कांटेक्ट करें, व्हाट्सएप पर ज़रूर मैसेज करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।